किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। सरसों में जब फूल निकलना प्रारंभ होते हैं, इस समय कुछ ज़रूरी काम किसान भाइयों को समय पर करने होते हैं। इससे फूल झड़ते भी नहीं हैं, फूलों का विकास अच्छे से होता है, सभी फूलों पर फलियां आसानी से बन जाती है और फलियों की संख्या भी ज़्यादा होती है, जिससे सरसों का उत्पादन हमें ज़्यादा मिलता है। इस वीडियो में मैं आपको सरसों में फूल आते समय कुछ ज़रूरी कामों को लेकर पूरी जानकारी देने वाला हूँ। जो काम अगर आप समय पर कर लेते हैं तो निश्चित तौर पर आप सरसों की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में घंटी के निशान को भी ज़रूर दबाइए, जिससे हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आपको जानकारी मिल जाए। किसान भाइयों, सरसों में जब फूल आना प्रारंभ होते हैं तो यह फसल की सबसे मुख्य स्टेज मानी जाती है। अगर इस समय किसान भाई समय रहते कुछ ज़रूरी काम कर लेते हैं तो इससे सभी फूलों पर फलियां भी आती हैं, फलियों की संख्या ज़्यादा मिलती है और हमारा उत्पादन भी ज़्यादा निकलता है। इस समय किसान भाइयों, सरसों में एक सिंचाई की ज़रूरत भी होती है, लेकिन सिंचाई का भी सही तरीका आपको पता होना चाहिए। अगर आपकी सरसों में फूल निकलना प्रारंभ हो रहे हैं तो लगभग आधे खेत में जब फूल निकल जाए उस समय आप सरसों में सिंचाई कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि आपको सरसों में केवल हल्की सिंचाई करना है, खेत का खेत में पानी का भराव आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। हल्की सिंचाई आप करते हैं जिससे सभी फूल फलियों में बदलेंगे और फूल झड़ेंगे भी नहीं। इसके अलावा सरसों में फूल निकलते समय किसी भी प्रकार से खाद उर्वरकों की कोई ज़रूरत नहीं होती है। इस समय आप किसी भी खाद का प्रयोग ना करें। अगर आप सरसों में खाद उर्वरकों का प्रयोग करना चाहते हैं तो बुआई से लेकर फूल आने से पहले पहले ही आप सरसों में खाद उर्वरकों का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा इस समय सरसों में किसी भी प्रकार का आप स्प्रे ना करें। किसान भाइयों, इस समय आप केवल कीटनाशक का स्प्रे कर सकते हैं। इस समय आप अपनी फसल में किसी भी ग्रोथ प्रमोटर या विभिन्न प्रकार के खाद उर्वरकों का स्प्रे बिल्कुल भी ना करें। इस समय फसल को किसी भी टॉनिक की ज़रूरत नहीं होती है। हालांकि अगर इस समय आपकी सरसों में मोयले का अटैक नज़र आता है, मोयला आपकी सरसों में अटैक करता है, तो इस समय आप किसी भी हल्के कीटनाशक का प्रयोग ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा इस समय इन बातों का ध्यान आपको रखना होता है जिससे कि सरसों में जो फूल होते हैं उनका विकास बेहतर तरीके से होता है, फूल झड़ते भी नहीं हैं, फलियां भी ज़्यादा आती है, धानों का भराव भी अच्छे से होता है और अंत में सरसों की पैदावार भी ज़्यादा निकलती है। तो सरसों में जब फूल आते हैं ये काम आप कर सकते हैं जिससे आपको फ़ायदा ज़रूर होता है। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद। जय किसान।